राजदानी पटना से इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है जहां बिहार सरकार ने 22 आईस अधिकारियों का तबादला कर दिया है जिसमें कई जीले के डियेम भी शामिल है अमित कुमार पांडे अब सीवान के नए डियेम होंगे वहीं सूसरी रंजीता को स्रम आयूक्त और को विकास मीशन का अत्रिक प्रभार दिया गया है आईए आपको बताते हैं कौन है सीवान के नए डियेम अमित कुमार पांडे अमित कुमार पांडे 2014 बैच के आयस अधिकारी हैं जो पटना के नगर आयूत के पत पर तैनात हैं इसके पहले अमित कुमार कटिहार के डिडिसी के पत भी समाल चुके हैं अब नितिश कुमार ने उन्हें सीवान जिले की बाग डॉर सौपी है आपको बता दे कि पूरे बिहार में 22 आइस अधिकारियों का तबादला हुआ है जबकि तीन आइस को अतरिक प्रभार दिया गया है वहीं सीवान के पूरू SDM अमन समीर को बॉ प्रेगा है